जय हिंद। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे penny stock के बारे में जिसने काफ़ी निवेशकों का पैसा डुबोया है। खासकर वैसे लोग जिन लोगों ने इस साल इस कंपनी में पैसा लगाया, उनका पैसा काफ़ी तेज़ी से कम हुआ है। हम बात कर रहे हैं Maharashtra corporation limited कंपनी की। जी, यह एक ऐसा penny stock है जिसका शेयर प्राइस हाई लगाने के बाद से काफ़ी तेज़ी से कम हुआ है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि अब एज ए शेयर होल्डर्स हमारी आगे की स्ट्रेटजी क्या होगी, हमें इसमें बने रहना है या निकल जाना है। साथ में अगर कोई नया व्यक्ति, खासकर जो नए लोग शेयर बाजार में आते हैं, वो penny stock में इन्वेस्टमेंट करने के लिए काफ़ी इंटरेस्टेड होते हैं, तो उन्हें क्या क्या सावधानियाँ बरतने की ज़रूरत है, विशेषकर इस कंपनी में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हम जानते हैं कि यह जो Maharashtra corporation limited कंपनी है, यह कोई प्रोडक्ट या सर्विसेज नहीं बनाती है। जैसे भारत में मैक्सिमम जो कंपनियां होती हैं, या तो कोई प्रोडक्ट बनाती हैं, उसको बेचती है, उससे पैसा कमाती है, या कोई सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। यह कंपनी इन दोनों में से कोई काम नहीं करती है। यह इन्वेस्टमेंट एंड trading का काम करती है। trading करती है, जैसे हम लोग शेयर बाजार में करते हैं, इंटर trading करते हैं या कोई कंपनी का शेयर बाई करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, वैसे यह कंपनी काम करती है। हाँ, ये काम यह जरूर करती है कि टेक्सटाइल सेक्टर की जो कंपनियाँ प्रोडक्ट बनाती हैं उसको यह बेचने का, उसको डिस्ट्रीब्यूशन करने का काम करती है। उम्मीद करता हूँ काम आप समझ गए। अब देखिए, इस कंपनी का मार्केट कैप है अठारह पॉइंट आठ करोड़ रुपया, यानी कि अठारह करोड़ आठ लाख रुपया। बहुत छोटी कंपनी है और इसका शेयर प्राइस देखेंगे तो एक रुपया उनतालीस पैसा है आज के दिन का शेयर प्राइस है। काफ़ी दिनों से इसी के रेंज में यह रह रहा है, क्योंकि अभी यह कंसोलिडेशन रेंज में चल रहा है। आपको पता है कि जब किसी स्टॉक का प्राइस कंसोलिडेशन रेंज में चला जाता है तो उसमें तेज़ी आना बंद हो जाता है। और आप काफ़ी दिनों से देखेंगे तो एक रुपया बीस पैसा से लेकर एक रुपया अंठावन पैसा के बीच में इस कंपनी का शेयर प्राइस रह रहा है। अब जब तक यह अपने कंसोलिडेशन से बाहर निकलेगा नहीं, इसके शेयर प्राइस में तेज़ी आएगा नहीं। और कंसोलिडेशन से बाहर निकलने के बाद भी इसमें तेज़ी आ जाएगा, इसकी संभावना बहुत कम है। क्यों कम है, इसके बारे में हम लोग आगे समझेंगे। देखिए, इस साल जनवरी 2022 में इसने अपना हाई बनाया था दो रुपया छियासठ पैसा के आसपास। तो जब यह हाई बनाने की तरफ अग्रसर था यह स्टॉक, मतलब इसके शेयर प्राइस में तेज़ी आ रहा था, तब बहुत से खासकर जो नए निवेशक शेयर बाजार में आए थे, उन लोगों ने इसके बढ़ते हुए प्राइस को देखकर इस कंपनी के शेयर को बाई करना शुरू किया। उनको लगा कि इसका प्राइस काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है तो यह स्टॉक अच्छा है। जबकि नए लोग जो आते हैं, खासकर जो penny stock में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो उसका फंडामेंटल नहीं देखते हैं, यह नहीं देखते हैं कंपनी काम क्या करती है, बिजनेस मॉडल आने वाले समय में सस्टेन करेगा नहीं, ये सब वो चीज़ें नहीं देखते हैं। तो काफ़ी सारे नए लोगों ने इस कंपनी के शेयर को बाई किया, दबा के बाई किया, शेयर प्राइस बढ़ा, बढ़कर पहुंच गया दो रुपये छियासठ पैसा तक। उसके बाद शेयर प्राइस जब डाउन होना शुरू हुआ, तो अभी डाउन होने के बाद आके देखेंगे तो कंसोलिडेशन रेंज में लॉक हो गया है। अब ना तो इससे ऊपर जा रहा है ना इससे नीचे जा रहा है। और यहाँ से जब डाउन होकर शेयर प्राइस यहाँ तक आया है तो समझिए कितना कम हुआ है, कितने लोगों का पैसा इसमें डूबा है, वो लोग अभी चिंता में है। तो अब सवाल यह है कि ये ऊपर उठने के चांस है कि नहीं है, तो इसके लिए हमें इस कंपनी का फंडामेंटल देखना होगा। तो मैं आपको फंडामेंटल के हिसाब से बताता हूँ कि कंपनी फ्यूचर में क्या करेगी। समझिए, इसका जो बुक वैल्यू है नवासी पैसा के आसपास है। मैं बार बार अपने वीडियो में ये कहता हूँ कि किसी भी स्टॉक का प्राइस जो बुक वैल्यू है अगर एक रुपया से कम है तो डेंजरस होता है। यहाँ एक रुपया से इसका कम है बुक वैल्यू, यह काफ़ी निगेटिव बात है। और निगेटिव सिर्फ यह बुक वैल्यू ही नहीं है, हालांकि बुक वैल्यू निगेटिव नहीं है, यह एक रुपया से कम है ये निगेटिव बात है। निगेटिव इसका रिटर्न ऑन इक्विटी या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है जो कि पॉजिटिव में होना चाहिए, लेकिन यहाँ नहीं है, यह निगेटिव में है, तो ये चिंता की बात है। कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं है, जीरो जीरो कर्जा है, मतलब बिल्कुल डेप्ट फ्री कंपनी है। लेकिन यहाँ आप देखेंगे तो इसके पास रिजर्व भी नहीं है, मतलब फ्री कैश फ्लो इस कंपनी के पास नहीं है। अगर कोई बुरा वक्त आता है तो कंपनी बुरे वक्त में सस्टेन नहीं कर पाएगी। अब यहाँ समझिए, इसका जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था तो उम्मीद था कि अगर क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा आता है तो कंपनी का शेयर प्राइस में कुछ अच्छा देखने को मिलेगा, लेकिन क्वार्टरली रिजल्ट भी अच्छा नहीं आया। इसमें जो क्वार्टर फोर के नतीजे आए हैं इसमें इस कंपनी का रेवेन्यू जीरो जीरो हुआ है, यानी कि बिल्कुल सेल्स नहीं हुआ है। सेल्स कब होगा? जब कंपनी कोई प्रोडक्ट बनाएगी उसको बेचेगी तब सेल्स होगा। लेकिन यहाँ तो कंपनी इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेडिंग का काम करती है, मुझे उम्मीद है कि उसमें भी इस कंपनी को लॉस हो रहा है, इसलिए इसका जो रेवेन्यू है, जो इनकम है, जीरो जीरो है। और ये सिर्फ इसी क्वार्टर में नहीं, पिछले कई क्वार्टर्स आप देखेंगे तो जीरो जीरो ही रह रहा है। अब अगर प्रॉफिट की बात करें तो देखिए प्रॉफिट नहीं हुआ है, कंपनी को लॉस हुआ है, सत्तावन लाख का शानदार लॉस हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में सिर्फ तीन लाख का लॉस था। कायदे से होना यह चाहिए था कि लॉस को कम करके कंपनी को प्रॉफिट माना चाहिए था, लेकिन जब रेवेन्यू ही नहीं हुआ है कंपनी को तो प्रॉफिट कहाँ से होगा। इस बार और लॉस बढ़ गया है। होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो मैक्सिमम इसमें प्रमोटर्स की सॉरी मैक्सिमम इसमें पब्लिक की हिस्सेदारी है छियासी पॉइंट सात तीन परसेंट। जैसे कि अमूमन हर एक penny stock में होता है प्रमोटर्स की हिस्सेदारी कम होती है, इसमें भी कम है, तेरह पॉइंट दो सात परसेंट के आसपास है। तो अब अगर ओवरऑल बात करें तो देखिए कंपनी का स्थिति काफ़ी नाजुक है। अगर आप इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं तो मेरा सलाह रहेगा, देखिए सिर्फ मेरा सलाह है, बाकी आपको जो ठीक लगे वो कीजिएगा, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ, मेरे पास जितना नॉलेज है उसके बेसिस पर आपको बता रहा हूँ। मेरे ख्याल से अगर आपका इन्वेस्टमेंट अधिक है तो आपको इसमें से एग्जिस्ट कर जाना चाहिए, क्योंकि कंपनी का फ्यूचर काफ़ी काफ़ी क्या थोड़ा भी मुझको ब्राइट नज़र नहीं आता है। और कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मेरे भाई penny stock की भरमार है भारत में, किसी दूसरे penny stock को देख लीजिए, बस इसको छोड़ के। उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मन में कोई भी सवाल है, कोई शंका है, डाउट है तो आप comment में जरूर पूछिए, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। आप हमसे पर्सनली बात करने के लिए हमारा Instagram से जुड़ सकते हैं, और अगर शेयर बाजार से संबंधित रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं तो Telegram चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।